Hello friends, welcome back on Apex classes digital platform. मैं शीतल शर्मा, हिस्ट्री एजुकेटर। आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ का फोर्थ लेसन मुस्लिम आक्रमण, उद्देश्य और प्रभाव। और आज का हमारा टॉपिक है सबसे इंटरेस्टिंग टॉपिक पृथ्वीराज चौहान। इस टॉपिक को बहुत ही डिटेल से पढ़ना है आपको। हालांकि मैं पहले भी बता चुकी हूँ आपको इस लेसन में से छः नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बनता है, लेकिन एनुअल एग्जाम में नहीं बनता, उससे पहले जो आपके हाफ ईयरली एग्जाम वगैरह होते हैं उनमें फोर्थ लेसन में से लॉन्ग क्वेश्चन जरूर बनता है, ठीक है ना। बाकी इस लेसन में जैसे कि अपन ने जो पहले टॉपिक पढ़ चुके हैं, ये टोटल लेसन जो है आपका दस नंबर का है, बता चुकी हूँ मैं पहले भी। दस नंबर में इस बार जो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो पेपर था उस साल में, इस साल में आपके एक एक नंबर के चार क्वेश्चन आए थे, दो नंबर का एक क्वेश्चन आया था और चार नंबर का एक क्वेश्चन, यानी टोटल टेन मार्क्स का आपका ये लेसन कंप्लीट हुआ था, ठीक है। तो फाइनल एग्जाम में लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन जो लॉन्ग क्वेश्चन है इस लेसन के अंदर उसको शॉर्ट में पूछा जाता है, तो आपको डिटेल से सारा याद होना चाहिए, ओके। तो हमारा कल हमने पढ़ा था, पिछली क्लास में हमने ये पढ़ा था तुर्की आक्रमण, हमने पढ़ा था लास्ट क्लास में। तुर्की आक्रमण में हमने पढ़ा था सबसे लास्ट में जो तुर्की आक्रमणकारी यहाँ आया था वह था मोहम्मद गौरी, पढ़ चुके हैं पहले भी, ठीक है ना। मोहम्मद गौरी जो कि शिहाबुद्दीन मुइजुद्दीन गौरी था, ठीक है ना, मुइजुद्दीन मोहम्मद गौरी था, उसने भारत पर आक्रमण किए थे, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज चौहान में हम पढ़ेंगे इनका परिचय। सबसे पहले इनका जो शासनकाल है 1177 से 1177 से ग्यारह सौ बानवे, 1192, ओके। परिचय में हम देखते हैं सबसे पहले पृथ्वीराज चौहान के पिता कौन थे? सोमेश्वर, ठीक है। माता थी कर्पूर देवी, या कहीं कहीं पे कर्पूरी देवी मिलता है, ठीक है ना। इन दोनों की संतान कौन थी? पृथ्वीराज तृतीय, ठीक है ना। प्रथम द्वितीय का इतिहास में कोई महत्व नहीं है, जिसको जाना जाता है महत्वपूर्ण अपन जिसको जानते हैं वह है पृथ्वीराज तृतीय, जिसको इतिहास में पृथ्वीराज चौहान के नाम से जाना जाता है, ओके। पृथ्वीराज चौहान का जन्म जो है ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ, ठीक है। किसके संतान? सोमेश्वर और कर्पूर देवी की संतान, पृथ्वीराज तृतीय। पृथ्वीराज के पिता सोमेश्वर की मृत्यु के बाद अजमेर का शासक कौन बना? पृथ्वीराज बना। मात्र 11 वर्ष की आयु में 1177 में, ओके, 1177 में अजमेर की गद्दी पर बैठा। पृथ्वीराज चौहान का जो ननियाल था वह दिल्ली में था। नाना ने दिल्ली का शासन भी किसके हाथों में सौंपा? अपने दोहिते के हाथों में, पृथ्वीराज के। तो उस समय पृथ्वीराज जो था वह अजमेर और दिल्ली दोनों का शासक था। ओके, नेक्स्ट जो परिचय में हमें याद करनी है मोस्ट इंपोर्टेंट इसमें कि मात्र 11 वर्ष की आयु में जिस समय पृथ्वीराज अजमेर की गद्दी पर बैठा था उस समय उसकी विरोधियों की संख्या बहुत अधिक थी, ठीक है ना। उसके जो सहयोगी, उसके जो परिवारजन थे वही उसके विरोधी बने हुए थे। जिसमें महत्वपूर्ण विरोध हम देखते हैं उसके प्रारंभिक विजयों में चाचा अप्पर गांगेय। जिस समय पृथ्वीराज गद्दी पर बैठा था 11 वर्ष की आयु में, उस समय बहुत ही अल्पवयस्क था, अल्पायु था, ठीक है ना। ऐसे में उनकी माता जो कि कर्पूर देवी थी, एक अच्छी कुशल राजनीतिज्ञ थी, तो माता की हेल्प से, माता की सहायता से, ठीक है ना, कर्पूर देवी और अजमेर का सोमेश्वर के काल का प्रमुख प्रधानमंत्री कौन था? कदमवास, और एक उसके शासनकाल का प्रमुख सेनापति भुवनमल। इन तीनों के संरक्षण में पृथ्वीराज चौहान ने गद्दी संभाली थी। इन्हीं के नेतृत्व में रहकर उसने शासन की जो गतिविधियां होती है, कुशल संचालन कैसे किया जाता है, उसकी ट्रेनिंग ली, हम ऐसा कह सकते हैं। और एक वर्ष के अंदर ही पूरा वो परिपक्व हो गया और 1178 में वह इतना अच्छा शासक बन गया कि उसको सारी रणनीति किस प्रकार कहाँ युद्ध करना चाहिए, कैसे अपना संचालन करना चाहिए, वह सारी उसने सत्ता जो थी अपने हाथों में ले ली। कब? 1178 में। ओके, अब 1178 में क्या हुआ, इनके जो चाचा थे अपर गांगे, उन्होंने सोचा भी अभी तो ये बच्चा है, इसलिए क्या करता हूँ, गद्दी मैं हथिया लेता हूँ। तो चाचा अपर गांगे ने क्या किया, विद्रोह कर दिया। किसके खिलाफ? पृथ्वीराज चौहान के खिलाफ। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान सेना लेकर गया और अप्पर गांगे को पराजित करके उसको मार डाला। ठीक है, अप्पर गांगे मर गए यहाँ पर, लेकिन विरोध अभी भी समाप्त नहीं हुआ। अप्पर गांगे का जो छोटा भाई था नागार्जुन, अप्पर गांगे का छोटा भाई कौन था? नागार्जुन, उसने विरोध कर दिया। किस जगह से? गुड़गांव, जिसका वर्तमान का नाम क्या है? गुरुग्राम। ओके, गुड़गांव का वर्तमान नाम है गुरुग्राम। कहां पर है, कौन से स्टेट में वर्तमान में? हरियाणा में।
ठीक है, हरियाणा में नागार्जुन ने विद्रोह कर दिया। नागार्जुन के खिलाफ पृथ्वीराज ने वापस सेना भेजी। पृथ्वीराज ने नागार्जुन के खिलाफ सेना भेजी। नागार्जुन गुड़गांव से भाग गया और गुड़गांव वाले क्षेत्र पर किसका अधिकार हो गया? पृथ्वीराज चौहान का। इस प्रकार इसकी जो प्रारंभिक कठिनाई थी उस समस्या का अंत हो गया। हालांकि यहाँ से नागार्जुन भागा है, विरोधी इसका बना हुआ है अभी भी, ठीक है ना, सिर्फ इसके क्षेत्र पर अधिकार हुआ है, प्रारंभिक शत्रुता यहाँ पर प्रारंभ हो गई उसकी, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं पृथ्वीराज के समय पड़ोसी राज्य कौन कौन से थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। इसमें आपको कई बार एक नंबर के क्वेश्चन में पूछा जाता है आसपास के क्षेत्र में कि जिस समय दिल्ली पर, देखो यहाँ आपको दिख रहा है दिल्ली, ठीक है, और राजस्थान में अपने अजमेर, ये रहा अजमेर, यहाँ है दिल्ली, ठीक है ना। यहाँ का शासन किसके पास में है? पृथ्वीराज चौहान। पृथ्वीराज तृतीय, जो इतिहास में पृथ्वीराज चौहान के नाम से जाना जाता है, और इतिहास में इसको दो उपाधियों के नाम से जाना जाता है। पहला है Rai Pithora. Most important question एक नंबर में पूछा जाता है, राय पिथौरा के नाम से किस शासक को जाना जाता है? तो राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है पृथ्वीराज चौहान को। या क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान को किस अन्य नाम से या उसको कौन सी उपाधि दी गई है, तो कौन सी उपाधि दी गई थी उसको? राय पिथौरा की उपाधि दी गई थी। सेकंड इसकी उपाधि आपको याद रखनी है दल पंगुल। मोस्ट इंपोर्टेंट, दल पंगुल की उपाधि किसको दी गई है? ये भी पृथ्वीराज चौहान को दी गई है, ठीक है ना। अब दल पंगुल का मतलब क्या होता है? विश्व विजेता। दल पंगुल का नाम क्या होता है? विश्व विजेता, संपूर्ण विश्व को विजित करने वाला या विजय की भावना रखने वाला, विजय की नीति रखने वाला। ओके, तो ये दो उपाधि आपको ध्यान रखनी है पृथ्वीराज चौहान को इतिहास में राय पिथौरा और दलपंगुल की उपाधियों से सुशोभित किया गया है, ठीक है। तो दिल्ली और अजमेर पर किसका शासन था? पृथ्वीराज चौहान का, ठीक है। उस समय गजनी पर किसका अधिकार था? कौन है गजनी का शासक? मोहम्मद गौरी, ठीक है ना। तो मोहम्मद गौरी के समय हिंदुस्तान में, भारत में या दिल्ली पर किस शासक का अधिकार था? पृथ्वीराज चौहान का अधिकार था। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं जो प्रमुख शासक अपन इसमें देखेंगे। नेक्स्ट जो जाती है हरियाणा का जो क्षेत्र है, देखो दिल्ली के जस्ट पास में आपको दिख रहा है हरियाणा का क्षेत्र, ठीक है ना। यहाँ पर एक जाति थी भंडानक जाति। कौन सी जाति थी? भंडानक जाति।
इनका क्या काम होता था? अपनी सीमाओं को धीरे धीरे बढ़ाना। आसपास में कोई शासक ध्यान नहीं दे रहा है, क्या करते थे? अपनी थोड़ी सी जमीन को बढ़ा ली और उस पर अधिकार कर लिया। कई बार होता है ना, खेतों में दो खेत वगैरह बटे होते हैं, थोड़ी सी जगह लेकर अपनी दीवार बना देते हैं, दूसरे का हिस्सा भी खुद ले लेते हैं। ये नीति थी भंडानकों की, ठीक है ना। तो पहला दमन ये किसका करेगा? पृथ्वीराज चौहान भंडानक का करेगा। भंडानक के बाद में दूसरा हमको देखना है उत्तर प्रदेश। दिख रहा है आपको ये एरिया उत्तर प्रदेश का, ठीक है ना, राजस्थान से लगता हुआ राज्य है। उत्तर प्रदेश में यहाँ पर राज्य था महोबा। कौन सा राज्य था? महोबा राज्य था। यहाँ पर किसका अधिकार था? चंदेल शासक। मोस्ट इंपोर्टेंट, ये आपको नाम याद रखना है, किस समय कहाँ का कौन शासक था, ठीक है ना। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, इवन आप अगर कंपटीशन की तैयारी भी करते हो, ठीक है ना, ट्वेल्थ के बाद में कोई भी कंपटीशन एग्जाम देते हो तो उसमें आपकी राजस्थान जीके कंपलसरी ही पूछी जाती है, और जिसे पृथ्वीराज चौहान तो मोस्ट इंपोर्टेंट है उसमें आपका, ठीक है ना। तो पृथ्वीराज चौहान के समय महोबा का शासक कौन था? चंदेल शासक कौन था? परमर्दी देव। कौन था? परमर्दी देव। याद आ जाएगा। दिल्ली और अजमेर पर किसका शासन है? पृथ्वीराज चौहान का, चौहान वंश का शासन। भंडानक जाति जो है कहाँ पर है? हरियाणा का जो सिरसा हिसार वाला हिस्सा है वहां पर। उत्तर प्रदेश में महोबा राज्य है, वहां पर किसका शासन है? चंदेलों का। चंदेल वंश का शासक कौन है? परमर्दी देव। इतिहास में परमर्दी देव के दो प्रमुख सेनापति अपनी वीरता के लिए प्रसिद्ध हैं। कौन थे दो सैनिक? आला और उदल। आला और उदल, ठीक है। उत्तर प्रदेश में ही एक क्षेत्र है, नाम है कन्नौज। उत्तर प्रदेश का ही एक क्षेत्र है, क्या नाम है उस जिले का? कन्नौज। कन्नौज पर किसका शासन था? गहड़वाल वंश का। ये मैं आपको वापस बता दूंगी, ठीक है ना, परमर्दी देव, ठीक है। कन्नौज पर किसका शासन है? गहड़वाल वंश का। और गहड़वाल वंश का शासक कौन है? जयचंद। सुना हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही शक्तिशाली शासक था ये। इतिहास में इसकी वीरता, इसकी साहस के किस्से प्रसिद्ध थे, ठीक है ना, जयचंद।
एक आपको याद रखना है, गुजरात वाला एरिया दिख रहा है आपको, ठीक है ना। गुजरात पर यहाँ पर किसका शासन था? चालुक्य वंश का। किसका शासन था? चालुक्य वंश का शासन था। कौन था शासक? भीमदेव प्रथम। भीमदेव प्रथम। यानी चारों तरफ देखो उसकी शत्रुता ही शत्रुता है। सबसे पहले उत्तर पश्चिम दिशा में हम देख रहे हैं गजनी से कौन है शासक? मोहम्मद गौरी। मध्य में ऊपर उत्तर दिशा में दिल्ली की तरफ और अजमेर, दोनों पर किसका अधिकार है? चौहानों का। शासक कौन है? पृथ्वीराज चौहान। सबसे पहला जो इसका खतरा है कौन सी है? हिसार हरियाणा वाले क्षेत्र में भंडानक जाति। उत्तर प्रदेश में महोबा राज्य जहां पर चंदेल शासक है परमर्दी देव। उत्तर प्रदेश में ही कन्नौज में गढ़वाल वंश का शासन है और शासक है जयचंद। इधर चालुक्य वंश का शासन है गुजरात में, शासक कौन है? भीमदेव प्रथम। इस स्थिति समझ में आ गई आपको बहुत अच्छे से। अब इनके साथ में अपन युद्ध प्रारंभ करते हैं, ठीक है। अपन ने पढ़ा था यहाँ पर शासक है मोहम्मद गौरी का। मोहम्मद गौरी हम सबसे बाद में लेंगे। सबसे पहले अपने शासन के प्रारंभ में उसने किसका दमन किया? भंडानकों का, ठीक है ना। तो सबसे पहले उसकी विजय में हम लिखेंगे भंडानकों का दमन। भंडानकों का दमन क्या था कि भंडानक जो जाति थी ये धीरे धीरे अपने साम्राज्य का विस्तार करते हुए जा रही थी, ठीक है ना, अपना साम्राज्य बढ़ा रही थी, ठीक है ना। और बढ़ाते बढ़ाते कहां पर आ गई ये? अलवर और भरतपुर वाला जो क्षेत्र है, इन क्षेत्रों में धीरे धीरे इसने अपना अधिकार करना शुरू कर दिया। ऐसे में पृथ्वीराज चौहान को लगा कि ये हमारे क्षेत्र में धीरे धीरे प्रवेश कर रही है और इसलिए इसका दमन करना अनिवार्य है। इसलिए ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में पृथ्वीराज चौहान के द्वारा एक शक्तिशाली सेना के साथ में भंडानकों का दमन किया गया, उस जाति को वहां से खदेड़ दिया गया, ठीक है। इतना सा याद रखना है अपन को। सबसे प्रारंभिक अभियान में किसका दमन होगा? भंडानक जाति का दमन, ठीक है। क्षेत्र कौन सा है? हरियाणा का हिसार वाला हिस्सा, सिरसा ही और हिसार वाला हिस्सा, ठीक है। दूसरा दमन हम देखते हैं चंदेल शासक। दूसरी विजय में क्या लिखे हम? चंदेल शासक से संघर्ष। चंदेलों का शासक कौन है? परमर्दी देव, ठीक है ना। परमर्दी देव जो था वह चंदेलों का शासक था।
चंदेल वंश का शासन था यहाँ पर। कारण क्या था यहाँ पर? जिस समय पृथ्वीराज चौहान ने भंडारकों का दमन किया तो उसकी जो सीमा थी, राज्य की जो सीमा थी, वह किससे टकरा रही थी? चंदेलों के शासन से, महोबा राज्य से टकरा रही थी। ठीक है ना, ये ध्यान रखना है। चंदेल शासक कहाँ का है? महोबा का। महोबा कहाँ पर है? मैप में पूछा जाता है यूपी में। महोबा कहाँ पर है? यूपी के अंदर। ठीक है ना। परमर्दि देव से जब इसकी सीमाएं टकराने लगी, पृथ्वीराज चौहान ने किस पर आक्रमण किया? चंदेल शासक परमर्दि देव पर आक्रमण किया। परमर्दि देव युद्ध का आक्रमण का सुनते ही वहां से फरार हो गया, भाग गया। और युद्ध का नेतृत्व किसने किया? इसके दो प्रमुख सेनापति आला और उदल। बहुत ही वीरता के साथ में इन दोनों ने संघर्ष किया। किसके साथ में? चौहान सेना के साथ में। लेकिन इस युद्ध में दोनों ही वीर गति को प्राप्त हो गए। दोनों ही वीर गति को प्राप्त हो गए। कौन? आला उदल। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, आला और उदल किस शासक के प्रमुख सेनापति थे? तो महोबा राज्य के चंदेल शासक परमर्दि देव के प्रमुख सेनापति थे। या ऐसे भी पूछा जाता है कि चंदेल शासक परमर्दि देव के प्रमुख सेनापति जो इतिहास में प्रसिद्ध है अपनी वीरता के लिए, अपने शौर्य के लिए, वह कौन से दो सेनापति थे? आला और उदल थे। ठीक है ना। क्रॉस क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, ध्यान रखना है आपको। परमर्दि देव चंदेल शासक है महोबा का, और दो प्रमुख सेनापति कौन है? आला और उदल। यहाँ पर विजय प्राप्त की, यहाँ पर भी विजय कब प्राप्त की थी? 1182, ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में यहाँ पर भी उसने अपना अधिकार स्थापित कर लिया। ठीक है ना। इन दोनों जगह पे 1182 पर उसने अपना एकाधिकार स्थापित कर लिया। अब आता है यूपी का ही क्षेत्र कन्नौज। यूपी का ही दूसरा क्षेत्र कौन सा है? कन्नौज। कन्नौज में कौन से वंश का शासन है? गढ़वाल वंश का। पृथ्वीराज के समय कन्नौज पर किस वंश का अधिकार था? पृथ्वीराज चौहान के समय कन्नौज पर गढ़वाल वंश का शासन था। पृथ्वीराज चौहान के समय गढ़वाल वंश का प्रमुख शासक कौन था? तो गढ़वाल वंश का प्रमुख शासक था जयचंद। कौन था प्रमुख शासक? जयचंद था। इन दोनों के बीच संघर्ष के कारण क्या थे? दोनों के बीच संघर्ष का सबसे पहला कारण हम देखते हैं कि दोनों की साम्राज्यवादी भावना या महत्वाकांक्षी भावना, दोनों ही अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहते थे, क्योंकि चंदेल राज्य तक, उत्तर प्रदेश का ही क्षेत्र है ये भी, महोबा क्षेत्र जो है, यहाँ तक पृथ्वीराज चौहान का अधिकार हो गया था। दोनों की जो सीमाएं थी, राज्य की सीमाएं एक दूसरे से टकरा रही थी, तो दोनों अपना साम्राज्य विस्तार करना चाहते थे, महत्वाकांक्षी शासक थे।
इसीलिए दोनों के बीच में युद्ध होना अवश्यंभावी था। लेकिन एक तात्कालिक कारण या महत्वपूर्ण कारण जो माना जाता है वह है जयचंद की पुत्री संयोगिता। जयचंद की पुत्री कौन थी? संयोगिता। इतिहास में प्रसिद्ध है दोनों की प्रेम कहानी, सुना हुआ होगा आपको, पहले भी सीरियल्स भी बना हुआ है इसके ऊपर, सीरियल भी देखे होंगे आपने। तो जयचंद की पुत्री जो संयोगिता है वह दोनों के बीच संघर्ष का तत्कालीन कारण था। ठीक है, अब शॉर्ट में थोड़ी सी बीच में मैं आपको संयोगिता की और दोनों की कहानी बताती हूँ। ठीक है ना, संयोगिता और पृथ्वीराज दोनों का जो ननिहाल था कहाँ पर था? दिल्ली में। पृथ्वीराज का ननिहाल भी था दिल्ली में और संयोगिता का ननिहाल भी था दिल्ली में। दोनों के मिले ननिहाल में, एक दूसरे को देखने पर दोनों में एक दूसरे से प्रेम हो गया। ठीक है, ये बात जब जयचंद को पता चली, उसने ननिहाल से वापस बुला लिया। किसको? अपनी पुत्री संयोगिता को। ठीक है, संयोगिता को वापस बुला लिया कहाँ पर? अपने कन्नौज वाले क्षेत्र में। और जयचंद सॉरी पृथ्वीराज चौहान भी कहाँ पर आ गया? वापस अजमेर में आ गया, अपने राज्य वाले क्षेत्र में, अपने शासन वाले क्षेत्र में। लेकिन दोनों के बीच में प्रेम अभी भी कम नहीं हुआ। अब जयचंद को जब इसकी सूचना मिली, जब पता लगा कि दोनों के बीच में प्रेम लगातार बढ़ता जा रहा है, तो जयचंद ने क्या किया? शादी करवा दो, सारी झंझटें खत्म हो जाएगी। तो उसने क्या किया, जयचंद ने अपनी पुत्री संयोगिता का स्वयंवर रखा। क्या होता है स्वयंवर? जिसमें एक लड़की अपने पति का चुनाव अपनी पसंद के अनुसार करती है। स्वयंवर का आयोजन किया गया। स्वयंवर में आसपास के जो महान शासक थे, महाराजा, राजा महाराजा जो थे, उन सबको निमंत्रण दिया गया। लेकिन निमंत्रण किसको नहीं मिला? पृथ्वीराज चौहान को निमंत्रण नहीं मिला। कोई बात नहीं, निमंत्रण नहीं मिला तो चला लिया इसमें भी। लेकिन निमंत्रण नहीं मिलने के बाद भी जयचंद ने क्या किया कि जहां पर पांडाल में सभी राजा महाराजा बैठे थे, जिनके लिए आसन लगा रखे थे, उसमें स्टार्टिंग में जहां सभी राजा महाराजा जूते चप्पल वगैरह खोलते हैं, अपने द्वारपाल का जो जगह होती है वहां पर एक लोहे की मूर्ति बनवा दी। किसकी? पृथ्वीराज चौहान की। इस पे पृथ्वीराज हो गया आग बबूला। बुलाया नहीं तब तक तो ठीक था भाई, लेकिन अब उसने उसकी इंसल्ट करने के लिए, अपमान करने के लिए क्या किया, उसकी लोहे की मूर्ति द्वारपाल के स्थान पर लगा दी। जब इसकी सूचना पृथ्वीराज को मिली, वह सेना लेकर अजमेर से रवाना हो गया किस और? कन्नौज के लिए। उधर संयोगिता जो स्वयंवर के लिए पांडाल में जिसमें उपस्थित हुई, जहां सभी राजा महाराजा बैठे थे, अपनी वरमाला लेते हुए उन सभी राजाओं के सामने से होती हुई कहाँ गई? उस द्वारपाल की जगह पर, और द्वारपाल के गले में वरमाला डाल दी। ठीक है, जैसे ही वरमाला डाली और पृथ्वीराज का बिल्कुल फिल्मी स्टाइल में, ठीक है ना, पृथ्वीराज चौहान वहां पहुंचता है, संयोगिता का अपहरण करता है और वापस कहाँ लौट आता है? अजमेर। अब ऐसे में जयचंद जो होता है हाथों हाथ सेना भेजने में सफल नहीं हो पाता। उसके पीछे एक कारण क्या होता है कि जो राजा महाराजा उपस्थित होते हैं वो सभी नाराज हो जाते हैं कि भाई पहले से ही बेटी का तो प्रेमी फिक्स था, तो फिर स्वयंवर रचने का ये ढोंग क्यों रचा, क्यों हमको अपमानित करने के लिए बुलाया। तो उनसे जो बहस की उलझन चल रही थी, ऐसे में वह समय चूक जाता है, अपनी सेना को बाद में भेजता है, लेकिन पृथ्वीराज सुरक्षित कहाँ पहुंच जाता है? अजमेर पहुंच जाता है। दोनों विवाह कर लेते हैं, ठीक है। जयचंद से शत्रुता मोड़ ले ली यहाँ पे, समझ में आ रहा है कारण आप लोगों को। भंडानक जाति से तो दमन कर दिया, वहां शत्रुता है। चंदेल वंश परमर्दी देश से शत्रुता हो गई है। कन्नौज का शासक जो है वह जयचंद, उससे भी शत्रुता हो गई है, ठीक है। फोर्थ अपन पढ़ते हैं गुजरात। गुजरात विजय किसका शासन है यहाँ पर? चालुक्य वंश का। चालुक्य वंश। पृथ्वीराज चौहान के समय गुजरात पर किस वंश का शासन था? चालुक्य वंश का शासन था। पृथ्वीराज चौहान के समय चालुक्य नरेश कौन था? भीमदेव प्रथम। कौन था? भीमदेव प्रथम। अब इसमें देखो, भीमदेव प्रथम जो है, दिख रहा है यहाँ पर आपको चालुक्य वंश शासक भीमदेव प्रथम। भीमदेव प्रथम जो है इसका और पृथ्वीराज चौहान के बीच संघर्ष का कारण क्या था? इसका संघर्ष का कारण था, सिरोही में एक क्षेत्र है आबू, सुना हुआ होगा आप सभी के, सिरोही में एक जगह है आबू। आबू की राजकुमारी थी इच्छिनी। आबू की राजकुमारी कौन सी थी? इच्छिनी। पहला कारण तो क्या बताया जाता है? आबू की राजकुमारी इच्छिनी देवी। क्या था? भीमदेव प्रथम जो है वह आबू की राजकुमारी इच्छिनी को पसंद करता था और उसके साथ विवाह करना चाहता था, लेकिन इच्छिनी जो थी वह किसको पसंद करती थी? पृथ्वीराज चौहान को पसंद करती थी। और इसने किसके साथ विवाह कर लिया? पृथ्वीराज चौहान के साथ विवाह कर लिया। देखो कारण दो है इसमें। पहला कारण तो क्या हो गया कि आबू की जो राजकुमारी थी इच्छिनी देवी, उससे चालुक्य नरेश भीमदेव प्रथम जो है वह विवाह करना चाहता था, लेकिन इच्छिनी ने अपने विवाह की पसंद किसको रखी? पृथ्वीराज चौहान के सामने रखी। तो पृथ्वीराज चौहान ने इच्छिनी के साथ विवाह कर दिया और नाराज किसको कर दिया? भीमदेव प्रथम को। दूसरा कारण जो महत्वपूर्ण माना जाता है, ऐसा कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान का जो पिता था सोमेश्वर, ठीक है ना, सोमेश्वर की हत्या किसके द्वारा की गई थी? भीमदेव प्रथम के द्वारा। सोमेश्वर की हत्या की गई। किसके द्वारा? भीमदेव प्रथम के द्वारा। तो वो अपने पिता की मृत्यु का बदला लेना चाहता था, ठीक है ना। दो प्रमुख कारण हैं। यहाँ दो नंबर का फिर क्वेश्चन बनता है आपका कि पृथ्वीराज चौहान और चालुक्य नरेश भीमदेव के मध्य संघर्ष का प्रमुख कारण क्या था? कारणों का उल्लेख कीजिए। तो दो कारण थे। सबसे पहला कारण आ जाएगा आबू की राजकुमारी छिनी और दूसरा कारण आ जाएगा सोमेश्वर की हत्या का बदला लेना। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया है। आई थिंक सबसे इजी वे में मैंने आपको समझाया, बहुत अच्छे तरीके से आप समझ सकते हो मैप के साथ में। मैप के साथ समझाने का मेरा प्रमुख उद्देश्य यही है ताकि आपका मैप वाला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है वह भी गलत नहीं हो, ठीक है ना। तो आपको भरना आना चाहिए, मैप में स्टेट याद होगा तो आप उसमें भर सकते हो आराम से, ठीक है ना। जब तक स्टेट आपको पता नहीं है, जगह आपको पता ही नहीं है स्टेट कहाँ पर है, क्योंकि स्टेट तो लगभग आप ट्वेल्थ क्लास तक आ गए हो तो सारी छोटी छोटी क्लासेस आप पढ़ते हुए आ रहे हो, ठीक है ना। इंडिया का मैप आपको सारे स्टेट लगभग याद होंगे, लेकिन कौन सी जगह कौन से स्टेट के अंदर है ये याद नहीं होगी तो आपको कैसे पता चलेगा। अब आपको पता है उत्तर प्रदेश कहाँ है, लेकिन आपको ये पता नहीं है कि महोबा कहाँ है, कन्नौज कहाँ है, तो फिर आपका काम नहीं बनने वाला। नेक्स्ट क्लास में हम फिर नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। आप लगातार हमारे साथ में बने रहिए, इन चीज़ों को पढ़ते रहिए और अपनी नॉलेज बढ़ाते रहिए। नॉलेज कभी भी कम नहीं करनी है आपको, ठीक है ना। लाइफ में हमेशा कंटिन्यू रखनी है आपको, जो चीज़ हो चुकी है उसको भी रिवाइज करते रहिए ताकि कंटिन्यू आपका नॉलेज बना रहे, जीवन के हर क्षेत्र में उसकी आपको आवश्यकता रहेगी। ओके, तब तक के लिए थैंक यू.
सब्सक्राइब करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.